Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिविल इंजीनियरिंग की वैकेंसी से रिलेटेड। तो जैसा कि अगर आप मैं आप मेरा चैनल रेगुलरली फॉलो करते होंगे तो आपको पता होगा कि मैं हिमाचल प्रदेश की अपकमिंग वैकेंसी से रिलेटेड वीडियो डालता रहता हूँ। तो मैंने अपनी कुछ वीडियो में बताया था कि जो पीडब्ल्यूडी का केस सॉल्व होने के बाद हम इस डिपार्टमेंट में वैकेंसीज एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फर्दर 2018 से लेके अभी तक कोई वैकेंसी नहीं आई थी, तो कुछ तो वैकेंसीज पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट जूनियर इंजीनियर की निकालेगा। और दूसरी तरफ जल शक्ति विभाग, उसमें भी इस साल 24 वैकेंसीज निकली थी टोटल, जिसका अभी रिज़ल्ट पेंडिंग है। हम उसमें भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वैकेंसीज आएंगी, क्योंकि अप्रैल में एक आरटीआई डाली थी जिसमें 136 वैकेंसीज वेकेंट हैं, ये बात निकल के आई थी, वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। तो अब अभी नवंबर चल रहा है, तो अभी तक हम वैकेंसी जो है वो बढ़ी होंगी, क्योंकि टेस्ट तो अभी तक कोई नहीं हुए हैं, प्रमोशन से ही भरे होंगी जो भी सीटें भरी हुई हैं। लेकिन प्रमोशन अगर जूनियर इंजीनियर में हुई है तो जूनियर इंजीनियर से इंजीनियर से असिस्टेंट इंजीनियर में भी प्रमोशंस हुई होंगी। और अब जो है मतलब केस सॉल्व होने के बाद, फाइनल रिजल्ट होने के बाद, ज्वाइनिंग होने के बाद फिर से उस पर केस हुआ, लेकिन स्टे नहीं मिला। तो अब काफ़ी टाइम हो गया, लगभग एक मंथ से ऊपर हो गया। तो अब सभी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि चुनाव आचार संहिता ख़त्म हो गई है, तो Himachal Pradesh staff selection commission कोई नई एडवर्टाइजमेंट लेके आएगा। तो यहाँ पे कुछ लोग हैं जिनकी मांग है कि लोक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी और जल शक्ति विभाग में अभी तक कोई वैकेंसी नहीं आई है। और जब आरटीआई डाली जाती है तो आरटीआई के माध्यम से बताया जाता है कि हम काफ़ी वैकेंसीज़ हैं, लेकिन उनको भरा नहीं जाता और सरकार इन रिक्त पदों को भरने में कोई रुचि नहीं दिखाती। और यहाँ पे सरकार से निवेदन किया गया है कि आप जो है वो जो भी वैकेंसीज़ खाली हैं उनको अब भरिए, क्योंकि इस साल कुछ ज़्यादा टेस्ट नहीं, मतलब अगर हम पिछले साल से मतलब पिछले साल तो नेग्लिजिबल कुछ बहुत ही कम टेस्ट हुए थे, तो वो जो पिछले साल की वैकेंसीज थी ये एग्ज़ाम इसी साल हुए, लेकिन इस साल कोई फर्दर न्यू वैकेंसीज ज़्यादा नहीं निकली हुई हैं। और अगर केस चल रहा है तो केस तो जे ओ I T पे भी चल रहा है, लेकिन उसका फर्दर न्यू एग्ज़ाम आ गया, वैकेंसीज आई और एग्ज़ाम भी डिले नहीं हुआ, एग्ज़ाम डेट भी आ गई। तो मतलब अगर केस चल रहे हैं तो आपको वैकेंसीज तभी तब भी मतलब आपको निकालनी चाहिए अगर आपके पास वैकेंसीज हैं। और हम सबको पता है कि वैकेंसीज पीडब्ल्यूडी और आईपीएच के जल शक्ति विभाग के पास बहुत सारी हैं। और ये जो हमारा मतलब आरटीआई डाल के जो स्टेटमेंट निकल के आती है उसमें ये मेंशन करी गई है और इसी साल की बात है। तो अब यही है कि मतलब जी हो सकता है जितने जल्दी से जल्दी जो है वो गवर्नमेंट को वैकेंसीज़ को फिलअप करवाना चाहिए।
क्योंकि हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन का जो पहले शेड्यूल रहता था उसमें ये होता था कि अक्टूबर नवंबर में एग्ज़ाम होते थे, फरवरी मार्च अप्रैल तक एग्ज़ाम चलते थे। तो अब हो सकता है कि अगर अभी इस मंथ या नेक्स्ट मंथ वैकेंसीज निकल के आती हैं तो फरवरी मार्च में उनके एग्ज़ाम हो सकते हैं, क्योंकि पिछले साल भी इसी टाइम वैकेंसीज आई थी। अब देखते हैं कि कितने जल्दी नई एडवर्टाइजमेंट आती है हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की, और अगर आती है तो उसमें सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड कोई वैकेंसीज होती है नहीं, क्योंकि लास्ट जो एडवर्टाइजमेंट आई थी उसमें सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड कोई वैकेंसी नहीं थी, और उससे लास्ट थी उसमें तीन पोस्ट कोड थे, नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड सिक्स और नाइन नौ सौ तेईस, जिसमें नेग्लिजिबल वैकेंसीज थी अनरिजर्व्ड के लिए। तो तो अब देखते हैं कि कितने जल्दी ये चीज़ें हो पाती हैं और कब पीडब्ल्यूडी जो कि कोर है सिविल इंजीनियरिंग का उसमें वैकेंसीज निकल के आती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।